आज के समारों में उपस्तित 26 मई 2014 को प्रहानमंत्री पत्की सफ़त लेते समय आजणे मोली जी ने इस बात के लिस्पश्ट किया था कि ये सरकार दिकास के लिए कारे करेगी और लोग कल्यार करी युजनाओं के माधिर से समाज के अंतिम बेक्टि तक सासंगी युजनाओं का माध पहुचाने के लिए कि संकल भी थे मई 2014 से बेश के अंदर विकास में गती पपड़ी थी लेकिन उतरप्रदेश में वा गती कहीं नहीं औरुट थी उतरप्रदेश की उस अवरद गती को एक नई जिसाद प्रदान करने के लिए एक परिवर्टन का भियान प्रदेश के अंदर चला और जिसके पैड़ाम सरूप प्रदेश की जनता ने आज़ने प्रदान मत्री जी के आवहान को स्विकार करते हुए प्रदेश की अंदर भारती जनता पार्टी की सरकार बनाने में अपना योगदान प्याब आज प्रदेश की सरकार केडर की सरकार की दर्ज पर आधाय मोजिंजी के विकास के इस अभियान पो कि कारते हुए उतर प्रदेश को देश के सवक्तम प्रदेश की रूपने स्थापिट कर ने कम प्रसद पल्पिट है नम्दे समय से प्रदेश विकास के दूर था प्रदेश में कानून विवस्ता की भस्तिस्टिती थी प्रदेश में आम जन्द की सुनवाई नहीं हो पा रही थी नौजवान प्लाइन करने के लिए मजबूर हुआ था हम लोगों ने सप्ता में आते ही से चुनौती के रूप में स्विकार किया और हम सब इस बात के लिए पुरी मजबूरी के साथ हम कहने कहना चाते हैं कि प्रदेश में प्रड़तन प्रारंग हो चुका है आने वाले समय में प्रदेश के नौजवानों को प्रदेश से प्लाइन करने की नौवत नहीं आने भी जाएगी प्रदेश ने विकास की उन प्रक्रियाओं को जो अपट अन्य प्रदेशों में तो दिखता था लेकिन दुर्भाके से उत्तर प्रदेश उसे बंची तो होता था अब हम विकास की उस योजना को अन्तिव बेक्रित पहुँचाने का कारे करेगे और इसले हम लोग तैकर चुके हैं कि किसी भी इस्तिती में 15 जून तक प्रदेश की सवी सरकी बढ़्धा मुक्त हो जाएं देश क्यानाने प्रभानमंत्री जी ये देश के अंतर बियाईटी स्वंस्क्रिपी को पूरी प्रेस समाप्र करके लोग पंत्र के लिए कि लोग तंद्र में जनता ही जरावगन की भूटी कामें है इसमें सही माइने में वही ब्याइटी है प्रदेश में जब याइटी संस्क्रिपी की बात करते थे तो यह को लाल बत्ती और हूटर उसका प्रटी कमाना जाता था और अगर जिनों की बात करते थे तो मुख्य मंत्री जी जिरे से होता था या कोई कवंग मंत्री किसी जन्वत का होता था तो वहाँ अपने अन्रूप उन्हां पर बितुत की आपूर्टी करवाता था हम लोगों ने कहा कि नहीं प्रदार मंत्री जी ने कहा कि लोगत्तर में वियाई की संस्क्रिप्ट ने सुना तो हो और जनता को सासन की लोगत लिया करी योस्मा पर आप मिलना चाहिए हम लोगों ने तैकिया कि प्रदेश के अब चार जिले नहीं बल्कि प्रदेश के सभी 75 जिलों में विद्दुत की आपूरती अनुड़त होनी चाहिए मुख्याले को 24 घंटे फिक्म्त की आमोटी तैसी रूख्याले को 20 घंटे फिक्नूट की आप्णों के और गामेट चेक्टौमें अम लगों ने इस बात के लिए कहा है कि बितूब का ट्रांस्फार्मर जल जाता था तो 48 गंद माथ कई-कई-कई मेहनों तक ग्रामेंड छेत्रों में बदता नहीं था सहरी छेत्रों में ये समस्या हो गी थी हम गोले तैगिया है कि ग्रामेंट छेक्र में 48 घंटे के अंदर और सेरी छेक्रों में 24 घंटे के अंदर बित्नुत की बित्नुत ट्रांस्पर्मर चलने पर उन्हें बदलने की तक्यार का रवाई हो लेकिन मेरा आप सबसे लियागरा होगा अगर हम 24 घंटे बिजली चाते हैं तो जहां कहीं भी बित्नुत की चोरी हो उसको रोगने के लिए जन्ता को चागरू करें कि बित्नुत की चोरी नहों बलकि रोग बित्नुत का कलेक्शन दें सरकार उसे बित्नुत का कलेक्शन देगी गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को हम निसों को भिदुत का कलेक्सन उत्मत्त दर्वाएंगे लेकि पर आकरा होगा कि भिदुत का दिल कम से कम जितना होगा उतना भिदुत का दिल जरूर भरें जिससे 24 गंटे विक्तुत की आपुर्थी ग्रामिन और स्वारी चेत्रों में हम लोग अक्टुवार 2018 से पूरी तरीके से प्रभवी कर सकें इस दिसे जनता का सयोग उत्तरप्रदेश के सरकार चाहेगी चजनों किसान तबा होता था उसका कोई पुरसाहा नहीं था अनसूची चाति के चात्रों को कई वर्सों तक आदे चात्रों को इस कवरसित मिल पाती थी आदे चात्रों से बंचित हो जाते थे पिछडी चात्रों को भी इस कवरसित से बंचित होना पड़ता था वारिकाइं सुरक् updated नहीं थी हम लोग कराण की अब ये नहीं चलेगा परदेस में चैयो ममसुची जाति का चात्र हो, चैयो पिछणी चात्र हो, चैधी मेदावी चात्र किसी भी जाति त्थिका हो, चैयो बारिका हो, इन सब को जो भी उनका अधिकार है वो अधिकार मिलना ही चाहिए और परदेश के सरकार वो अधिकार जिनाने के लिए कि प्रद्टर्पित है आज उसी करम ने विकास की नियोजमा पागे बढ़ाते वे हम लोगों ने एक अभ्यान प्रारम किया है मैं भी पिछले जिनों गुंदेट प्रद्शेत्र में गया था गुंदेट प्रद्शेत्र में जल की आपूर्थी उस रूप में नहीं जिस रूप में पूर्वी उत्तरब्रेस में है पूर्वी उत्तरब्रेस इस मामदे में सौभा के साली है कि आपर जल संसादन परचूर मातरा में है लेकिन हम सबको एक बात कर ध्यान लखना होगा कि परचूर जल संसादन जहां हमें प्रकृष्टी की देल है यही परचूर जल संसादन को हम परदूस्ण से भुक्त नहीं रख पाए हैं हम लोगों के आसपास नदी हैं चोटे चोटे नाले हैं जो किसी ना किसी बड़ी नदी में मिलते हैं फिर वही बड़ी नदी आगे गंगासी में मिलती है अधिया है, पर नदए और नामों को प्रद्वूसित करके रख लिया है इस फ्रमूसान से sechs लुप्त लखने के लिए देश की नदी संस्क्रथे को पुणरचिलित करने के लिए देश में सिनाथन प्रंपराग़ की प्रतीफ भार्द्वियता की प्रतीफ गंगां मा जौक्ष देह cñosर्व को कितना स्करफिटे रहे हैं इतना अग्रम करें हैं ए कितिना अग्रम लोगी रीगा और शर्खे से प्रफ उन्हें प्रक्व के के इसbn दुकि वर माथ चुइश के इस के लिए हैं हुआर अग्रश चाह साहु पर जूक्राब हैं इसके साथ साथ गंगा जी की तमां सहाइक लगियां हैं कराती है गंदक है सर्यूजी है गोंती है यम्राजी है इन सभी नभीयों को भी प्रमुस्ण से मुक्त रख सकें यह कारे चाहा हम सब को जन सयोग से अभ्यात्मक्त जन जावुक्ता के मातिर से करना होगा वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए इनसे प्राइक्टिस जैसी बिमारी को अगर नियंद्वित करना है उसके लिए सुद्व पेजल की आपूर्दी के साथ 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 सपाई और स्वच हजारों की संख्या में मासूम बच्चों को कार्धे गाल में भेज देता है नेका मासूम बच्चाक काल के गाल cabbage समा जाता है और और अगरमें Oldie करना है अगर हमें धेगों को जनल्तित करना है अगर हमें पाणाचार और अन्यव चीमन गुनिया जैसी वीसानु जनलिक विमारियों को जनल्तित करना है कि इस द्याबट, अभ्यान के साथ जुढ़ने के लिए मैं पूरने उत्तर प्रदेस के फदेख नोस्यमान का हुआन पुरूगा कि अभ्यान के साथ जुढ़े और अपने गाओं को, अपने घर को, अपने महले को, अपने कस्रे को स्वच्छ वठने में अपना योग दान के हम हर कारिपी ने सरकार पर निर्फार रहने की जो आदत बन चुकिए उससे अपने को प्रादा दूर करे कुछ कार ऐसे हो जम चल सयोग से लिप्रारण को हो सके जिनमें जन्ता की सहवाक्ता सुनिस्टिक हो सके जिसके बातियां सिर्व आमज जन्मानस को जोड़ करके आमज जन्मानस को उसके पर की आग्रही बना सके और स्वच्छ ताक अभियान इसी करम ने एक महत्तपूर अभियान है मेरा आप सब से आवहन होगा कि स्वच्छ भारत अभियान के साथ हम सब जुड़ें प्रदेश मैं कानून का राजस्टापी को नहीं होगा है यह हम सब के सामे एक जौँ दी थी लोग बराबर इस श्वाजय में कहते थे कैसे होगा उतर बिष कोई पूरी दरेस करने को तयार नहीं था उतरव्योग उत्योग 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 उत् सरकार खाने अस्ताइब हो हमारे नोसरावानों को रोजगार पढ़ाते हो लॉकलियुस को अपने घर में पढ़ाते हो इसी को माहोल बनाने के रिए प्रदेश की सरकार इत्याइप पर चुकी है इतना भी बड़ा क्यों नहीं हो अगर वा कहीं दी कानुन के साथ बिलबाद कर कि फूट कर देश का प्रियाइब नहीं बन्येस को देश के सबुतम प्रदेश की स्टेडिय Yoshi करना है तो में प्रदेश के अंदर कामरा का राज इस्कापित करना ही होगा और इसे आधे आधे वाद जन्मास को एक बार सरकार के साथ लुए पूरी उत्रप्रदेश की पैचान की की अर्फी सिर्थ उस्ता घरीड यहां की एक एक करके बंग होता गया आज इसके दिए है कि 31 चीनी मिनों समय से मात पर 11 चीनी मिने चलता रही है उनकी इसके प्रदेश सरकार में तरह किया है कि हम प्रदेश के इस चीनी उत्यों का जिर्ण अधार करेंगे प्रदेश सरकार के आगरपर प्रदेश सरकार में जब इस बात को कहा है कि हम प्रदेश में उत्यों रगाने का माहूल देंगे उत्यों को सुगट सा देंगे लेकिन अगर किसानों के साथ कहीं कोई भेदभा होता है उनके हितों के साथ कहीं कोई खिलवार होता है तो सरकार इसको स्विकार नहीं करेगी परदेश सरकार के आकरों को परदेश के जीनियू प्योग में बाना और उजे बताते हुए प्रसंता हो रही है हमें अब तक गन्ना किसानों का पच्पन सो करोड़ के लगए पच्पन सो करोड़ का गन्ना मुल्य का वुक्तान प्रेश के किसानों का हो चुका है 120 की इनके तर भी जो समय सीमा है इसमें हमेरा प्यास है कि चालू वर्ष की तो सभी गंडा मुल्य का रुख्तानों होई पिछला जो पकाया है कई कई वर्षों में गंडा मुल्य का बोकाया रहे चुका है उसका रुख्तान भी गंडा किसानों को हो सके पहुत सावशे चीजियेakter है नहीं लग नहीं उसका वहाओ था और आज इसी स्रिंखला पागे बनाते हुए परदे इसकी सरकार इतना इतना किया है कि जो लड़के आईएस बीसीएस की तयारी करना चाहते हैं उनके लिए हम गोरापूर में एक वोचिंग शैंक्र की इस्तापना करें और इसके लिए आज उसका स्लामियास का कारिक्ता नहीं हाँ पर सब्सक्र कर रहा है इसके लावा हम लोगों ने यहाँ पर हमसूची जाती जन जाती के बच्चों के ठात्रावादी मिवस्ता हमको ग्यां देने जाने हैं हम लोगों ने रास्तिय विद्यालियों की अस्तापना के गड़में में अन्यकाले पड़ारों को करने जहां पर सुखें उस एक में विद्याले की अस्तापना सहे जमात छेत्रों में हम लोगों की स्तापनी करेंगे और साथ साथ गोरगपूर में आप जब यह पोर्ट पी ओर जाते हैं नंता अगर में ग्रोसिंग बंद होता है अगर आपको भाइट को टमी होती है तो अगर आप भर से निकले कहीं जाम पे तमस गए और नंता अगर में चले गए वहाँ पर संपार भागग बंद है अगर यह स्थान में एरपोर्ट था एरपोर्स का स्टेशन है एनुसी नहीं मिल पा रही थी प्रदेश सरकार में त्रह किया है हम लोग नंता नगर में एक खोर लेंग का अंडर पास उपना करके किसी को भी किसी की प्लाइट का जूट लेता है हम लोग महानगर के अन्य अस्थानों पर भी इस प्रकार की सुथा उप्लब्द करवाएंगे जिससे आपके आवा गवर्न में किसी भी प्रकार की प्रेशानी नहो और इमर जंसी में अगर आपको एरपोर्ट जाना है तो आप आजमानी से महां आजा सके अन्य शेक्रों में भी इस प्रकार की कारवाई हम लोग प्रारणों करेंगे